अब हम सेल विभाव के बारे में जान लेते हैं जब किसी धातू इलेक्ट्रोड को उसके विलेन में डुबाया गया तो यहाँ पर एक विद्यूती द्वी इस्थर का निर्माड होता है क्योंकि धातू जो इलेक्ट्रोड है वो इलेक्ट्रोन त्याग देता है उस पर निगे विभव को परिभाशित कर लेते हैं किसी भी सेल के दोनों इलेक्ट्रोडों के विभवांतर को सेल विभव कहते हैं किसी विद्यूत्रासायनिक सेल में जो इलेक्ट्रोकेमिकल सेल है उसमें हमने देखा कि दो अर्ध सेल होते हैं तो किसी भी विद्यूत्रासायनिक सेल में द E cell बराबर होता है E cathode minus E anode, यहाँ पर E cathode minus E anode, तो cathode को हम दूसरी तरीके से भी लिख सकते हैं, चुकि cathode right hand side में है, तो ER minus EL के रूप में भी इसको दर्शाया जा सकता है, यहाँ पर anode पर oxidation और cathode पर reduction होता है, तो उस रूप में भी इसको दर्शाया सकते हैं, कि जैसे E, R, E, D लिखा है, मतलब E reduction minus E oxidation, यहाँ अपचैन हो रहा है right hand side में और जो oxy current की क्रिया है वो हो रही है left hand side में, तो इसके अंतर को भी हम दर्शा सकते हैं E cell के रूप में, अब यहाँ पर जो galvanic cell है, galvanic cell में zinc electrode है और copper electrode है, तो zinc के लिए जो electrode विभाव का मान है, वो minus 0.76 volt और जो copper है, उसके लिए मान होता है, plus 0.34 volt, तो यहाँ galvanic cell के लिए यदि हम E cell calculate करेंगे, तो E cell बराबर E cathode minus E anode, यदि यहाँ पर हम जो विद्यूत अब घटे है, उसकी सांद्रता E ki में ले लें, तो E zero के रूप में से दर्शाय जाएगा, यहने standard electrode potential को E zero के रूप में दर्शाय जाता है, यहने विद्यूत अब घटे की जो सांद्रता है, वो one molar हो, temperature 298 Kelvin हो, और one atmospheric pressure हो, सब कुछ standard है, तो यहाँ जो E की value है, उसे हम E zero के रूप में दर्शाय जाता है, तो जो यहाँ सूतर है, उसे हम ऐसा भी लिख सकते हैं, E zero cell equal to E zero cathode minus E zero anode, तो E E zero cathode, cathode यहाँ पर copper है, galvanic cell में, तो copper के लिए है, 0.34 minus, चुकि anode यहाँ पर zinc है, तो zinc के लिए जो value है, minus 0.76, जब दोनों को हम जोडते हैं, तो value आती है, 1.10 volt, तो यह galvanic cell के लिए E zero cell की value, या electrode, जो cell विभा हो का मान है, वो हमें प्राप्त, यहाँ पर हम विद्यूतरा साइनिक सेल को तीन तरीके से किस तरह से convert करके देख सकते हैं, यदि यहाँ पर external कोई battery लगा दिया जाए, तो इसकी परिस्थितियां कैसे बदलेंगी, वो हम देख लेते हैं, जो विद्यूतरा साइनिक सेल होता है, उसमें अगर हम बाहे बैटरी लगा दें, तो तीन तरी से यहाँ पर changes हो सकते हैं, पहला जो है, वो है galvanic cell, दूसरा उसका जो nature होगा, वो reversible, और तीसरा जो है, वो electrolytic cell की तरह कारे करने लगेगा, तो सबसे पहले हम देख लेते हैं, जो galvanic cell है, जो हम अभी तक पढ़ रहे हैं, सब वही रहेगा, सिर्फ एक external battery यहाँ पर लगा जा रहा है, उसके लिए जो value है, बाय बैटरी की जो छमता है, वो यहाँ पर cell की तुलना में कम होगी, तो यहाँ जो value है, उसको हम ऐसे लिख सकते हैं, कि E cell is less than 1.1 volt, तो जो 1.10 volt है, वो है galvanic cell के लिए electrode potential की value, galvanic cell के लिए जो E cell है, या cell विभो का मान है, या विद्ध व बहागबल का मान है 1.10, तो यदि E cell is less than 1.10 volt, तो ऐसी स्थिती में क्या होगा, यहाँ पर जो reaction है, वो स्वता होगा, डेल्टा जी की value नेगेटिव होगी, क्योंकि जो spontaneous process है, तो spontaneous process के लिए जो मुक तूर्जा परिवर्तन का मान है, वह रिणात्मक होता है, electron का जो flow है, वह zinc से copper की तरफ होगा, और जो current का flow है, वो copper से zinc की तरफ होता है, यहाँ जो reaction है, इसमें हम देख रहे हैं, सेम उसी तरह का procedure है, जैसा हमने glyvanic cell में पढ़ा, कि chemical energy, electrical energy में convert होती है, यहने electricity produce हो रही है, दूसरा हम देखेंगे, कि यदि जो बाह ये battery की छमता है, वह E cell के ही, यहाँ जो E cell का मान है, वो 1.1 volt के बराबर ही है, तो यहाँ यह reversible होगा, किसी भी प्रकार की chemical reaction यहाँ पर नहीं होगे, ना electron का flow होगा, और ना ही यहाँ पर किसी प्रकार का current flow होगा, तीसरा जो condition है, वो हम देख रहे हैं, कि यदि E cell का मान 1.1 volt से जादा है, यह बाह बैटरी की जो छमता है, वो cell भी बहुत से अधिक है, तो ऐसी इस्थीती में, जो electron का flow है, वह copper से zinc की तरफ होगा, और जो current का flow है, वह zinc से copper की तरफ होता है, तो यह जो zinc है, यहाँ पर cathode की तरह कारे करेगा, और जो copper है, वह यहाँ पर anode की तरह कारे करेगा, तो जो यहाँ पर changes हो रहे है energy की, वो कैसी होगी, वो विद्यू तूर्जा, रासा एनिकूर्जा में परिवर्तित होती है, यहाँ electricity जो है, जैसे galvanic cell में electricity produce हो रही है, यहाँ पर यह consume होगी, तो यह जो cell है, वो होगा electrolytic cell या विद्यू तब घटनी cell की तरह यहाँ पर यहाँ कारे करने लगता है, तो copper यहाँ anode हो जाएगा और zinc यहाँ cathode हो जाता है, current का flow zinc से copper की तरह होगा, और जो electron का flow है, वह copper से zinc की तरह होने लगता है, Galvanic cell एवं विद्यू तब घटनी cell में अंतर, पहल से वीद्यू तरसायनिक cell में redox सभी क्रियाएं होती है, और उनके द्वारा विद्यू तूर्जा उत्पन्ण होती है, जबकि विद्यूत अबगटनी सेल में विद्यूत उर्जा बाहरी स्रोच से दी जाती है और उसके द्वारा विद्यूत रासायनिक परिवर्तन या विद्यूत अबगटन होता है विदूत रासाइनिक सेल में एनोड रिणध्रू वाला होता है, कैथोड धन्ध्रू वाला होता है जबकि विदूत अबगटनी सेल में एनोड धन्ध्रू और कैथोड रिणध्रू वाला होता है विद्धूत अबगटनी सेल में दोनों इलेक्ट्रोड अलग-अलग विलियन एवं पात्रों में रखे जाते हैं विद्धूत अबगटनी सेल में दोनों इलेक्ट्रोड एक ही विलियन में रखे जाते हैं विद्धूत्रासायनिक सेल में लवन सेतु आवश्यक होता है जबकि विद्धूत अभगटनी सेल में लवन सेतु की आवश्यकता नहीं होती है कभी-कभी ज़्यादा क्रियाशील उत्पादों को न मिलने देने के लिए डायफ्राम या सरंद्र रोधक का प्रयोग किया जाता है विद्धूत्रासायनिक सेल में के कारी करने पर मुक्तूर्जा में कमी आती है तो डेल्टा जी इस लेस देन जीरो विद्धूत्रासायनिक सेल पर कारी होने से उसकी मुक्तूर्जा में फ्रिद्धी होती है तो डेल्टा जी ग्रेटर देन जीरो हम किसी भी इलेक्ट्रोड के लिए इलेक्ट्रोड विभाव का मापन अकेले नहीं कर सकते किसी भी electrode के लिए जब हम electrode विभव का मापन करते हैं तो उसके लिए कि standard हमें मानना रहता है तो standard यहाँ पर माना जाता है hydrogen electrode को standard hydrogen electrode इसको short में SHE के रूप में भी जाना जाता है या normal hydrogen electrode इसे NHE के रूप में भी जाना जाता है इसे संदर्व इलेक्ट्रोड या रेफरेंस इलेक्ट्रोड के नाम से भी जानते हैं क्योंकि हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड की सहायता से ही हम दूसरे धातु की इलेक्ट्रोड के लिए इलेक्ट्रोड पोटेंशियल को कैलकुलेट कर सकते हैं तो जो hydrogen electrode होता है, उसके लिए electrode विभव 0.00V है, इसको आधार मानकर दूसरे electrode के लिए electrode potential को count कर सकते हैं, अब हम hydrogen electrode की संरचना के बारे में जान लेते हैं, hydrogen electrode, hydrogen यहाँ पर gas है, तो इसके electrode को किस तरह से बनाया गया है, वो आप देखिए, जो यह hydrogen का electrode है, यहाँ पर एक beaker है, जिसमें 1 molar HCl solution याने अमल का solution लिया गया है, 1 molar HCl भी ले सकते हैं, और 1 molar H2SO4 भी ले सकते हैं, अमल का विलियन है, तो यहाँ पर काज की नली उसके अंदर डूबी हुई है, जि इसमें प्लेटीनम का तार लगा है, अब इस प्लेटीनम की तार की साहता से प्लेटीनम की पत्ती जुड़ी हुई है, जिस पर प्लेटीनम ब्लेक लगा हुआ है, तो यह जो प्लेटीनम ब्लेक है, वो यहाँ पर अधिसोशन के लिए सता परदान करता है, अब यह जो पू करता है वो देखिए प्लेटीनम की सतफ़ पर यहां पर अधिसोशन की क्रिया होती है दो प्रवाहिद जो H2 गैस का कुछ अंश है वो ψ प्लेटीनम पर अधिसोशित होगा और शेश जो अंश है वह बुलबुले के रूपने बहार निकलने लगता है तो तो जो platinum की सता है वहाँ पर hydrogen याने H प्लस इलेक्ट्रोन ग्रेहंड करता है और एक H बनता है फिर दूसरा एक H प्लस है वो इलेक्ट्रोन ग्रेहंड करता है H बनता है तो इस तरह से H2 बनता है H2 गैस का निर्माड होता है जो hydrogen electrode है उसे हम कैसे शो कर सकते हैं hydrogen electrode को लिखने का तरीका पहले हम लिखेंगे platinum फिर solid platinum चुकि धातू है तो वो solid है फिर एक छोटी लाइन है फिर H2 गैस के रूप में हो गई अब 1 बार चुकि H2 गैस को हम 1 atmospheric pressure पर या 1 बार प्रेशर पर अंदर भेजते हैं तो 1 बार लिखेंगे फिर double लाइन है इसके बाद H plus है तो H plus यहा हम सांद्रन ले रहे हैं 1 molar चुकि यहां बात हो रही है standard electrode potential की standard hydrogen electrode की तो जो पूरा condition है पूरी जो शर्ते हैं वो standard होंगी यानि 298 Kelvin temperature होगा 1 bar atmospheric pressure होगा यहां पर जो सांद्रन है solution में वो हम ले रहे हैं 1 molar HCl का तो इस तरह से जब हम hydrogen electrode को व्यक्त करेंगे तो इस प्रकार इसे लिख सकते हैं कि H2 से 2H plus plus 2 electron तो यह hydrogen electrode reversible electrode की तरह भी कारे करता है कैसे यह समय पढ़ने पर oxidation भी कर सकता है और depend करता है किस electrode के लिए electrode विभाव की गढ़ना इसके द्वारा की जानी है यदि सामने वाला electrode यहां पर oxidation का कारे करेगा या उस पर oxidation होगा तो यह reduction होगा इसके reduction होगा तो यहां oxidation की करिया होगी यहां hydrogen electrode जो है वो उतक्रमड़ी electrode की तरह यह reversible electrode की तरह भी कारे कर सकता है एनोड की तरह भी कारे कर सकता है और cathode की तरह भी कारे कर सकता है यदि यह anode की तरह कारे करेगा तो इसे हम शो करेंगे कि H2 is equal to 2H plus plus 2 electron यहां electron निकल रहा है oxidation हो रह करेगा तो इसी cell reaction को हम लिख सकते हैं 2H plus plus 2 electron is equal to H2 मतलब यहां electron grand करने की करिया हो रही है अपचैन की करिया हो रही है तो जो hydrogen electrode है वो हमने जाना किसी ऐसे electrode के लिए भी ग्याद कर सकते हैं हमने यह देखा कि hydrogen electrode को reference electrode या फिर संदर्व electrode भी कहा जाता है ऐसा क्यों कहा जाता है क्योंकि hydrogen electrode की सहायता से हम किसी भी दूसरे electrode का मानक अवस्था में electrode विभव की गड़ना कर सकते हैं तो यहां पर मानक अवस्था का अर्थ यह है कि 298 Kelvin temperature, 1 atmospheric pressure, 1 molar concentration जिस solution में electrode को डुबाया गया है और जिस electrode का हमें electrode विभव ग्याद करना है तो किसी भी electrode के लिए मानक अवस्था में जो electrode विभव ग्याद करना है तो उसे यदि हम standard hydrogen electrode के साथ जोड़ देते हैं तो एक cell का निर्माड हो जाएगा क्योंकि standard hydrogen electrode जो है वो cathode की तरह भी कारे करता है और anode की तरह भी कारे करता है तो यदि हम यहाँ पर SHE या standard hydrogen electrode की साहता से दूसरे electrode का electrode विभव ग्याद कैसे करना है कि किस प्रकार से hydrogen electrode सहायक होता है किसी भी दूसरे electrode के electrode विभव को ग्याद करने में यहाँ पर हम एक उदाहरण zinc के लिए ले लेते हैं zinc electrode का electrode विभव में ग्याद करना है तो मानक अवस्था में जो zinc electrode है उसको 1 molar zinc sulfate में डुबाया गया है तो यह एक अर्देसेल बन गया यहाँ पर zinc के लिए electrode विभव हमें पता नहीं है यह हमें ग्याद करना है मानक hydrogen electrode की साहता से मानक hydrogen electrode के लिए जो electrode potential की value होती है E0 का मान होता है वो 0.00V होता है यह हम पहले ही जान चुके हैं यहाँ पर जिस electrode के लिए हमें electrode विभव की गरना करनी है उसका एक अर्देसेल बन जाता है और SHE या जो standard hydrogen electrode है उसका एक अर्देसेल बना लेते हैं और दोनों ही अर्देसेलों को वोल्ट मीटर की साहता से जोड लेते हैं और लवन सेतु यहाँ पर दोनों सेल के मध्य संपर्क या विद्यूती संपर्क को बनाने का कारी करता है विद्यूत उदासींता बनाए रखने का कारे करता है तो यहाँ पर एक विद्यूत रासायनिक सेल का निर्माड हो गया जिस इलेक्ट्रोड के लिए इलेक्ट्रोड विभव ग्यात करना है उसके साथ हम SHE या स्टेंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड को जोड़ कर एक पौन सेल का निर्माड कर लेते हैं दोनों हाफ सेल एक हाफ सेल में ऑक्सी करन होगा और दूसरे हाफ सेल में रेडक्शन होगा या अपचैन की क्रिया होगी तो जैसे ही दोनों सेलो को जोड़ा जाता है यहाँ पर वोल्ट मीटर की साहता से तो यह पाया गया कि वोल्ट मीटर में जो विक्शेप है वो 0.76 है इसका अर्थ है कि यहाँ पर विक्शेप हुआ तो इलेक्ट्रोन का जो प्रवा है वो जिंक से हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड की तरह हो रहा है तो जिंक यहाँ पर एनोड की तरह कारी करेगा और जो हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड है वो यहाँ पर कैथोड की तरह कारी कर रहा है जिंक से 2 इलेक्ट्रोन निकलता है Zinc 2 plus और 2 electron बहार निकला इसी तरह से 2H plus जो की hydrogen electrode है वो यहाँ पर अप्चेन का कारी हो रहा है वहाँ पर तो यहाँ पर जो hydrogen electrode है वो 2 electron को ग्रेहन करता है तो 2H plus plus 2 electron is equal to H2 तो यहाँ zinc में oxy करन हुआ और hydrogen में अपचेन की क्रिया हुई तो इस प्रकार जब हम दोनों सेलों को जोडते हैं दोनों सेलों को जोडने के बाद जो विक्षेप राप्त हुआ है वोल्ट मिटर में वो है 0.76 का विक्षेप है तो यह जब हम सूत्र में मान रखेंगे EMF निकालने के लिए तो E0 cell equal to E0 cathode minus E0 anode तो जो E0 cell है याने cell का जो विक्षेप है वो हमें प्राप्त हुआ 0.76 equal to E0 cathode minus E0 anode तो cathode यहाँ पर किस तरह से represent हो रहा है E0 H plus by H2 minus E0 zinc 2 plus by zinc तो यहाँ जो कम्प्लीट बिक्षेप है वो 0.7 चे है equal to यहाँ hydrogen चुकि है hydrogen यहाँ cathode की तरह कारे कर रहा है तो 0.0 minus E0 zinc के लिए E0 यहाँ पर zinc के लिए प्राप्त हुआ minus 0.76 volt तो इस तरह हमने देखा कि zinc के लिए कैसे SHE की साहता से electrode विभाव की गरना हो सकती है zinc यहाँ पर anode है और जो hydrogen electrode है वो यहाँ cathode की तरह कारे करता है अब हम ऐसा उदाहरण लेंगे जहाँ पर यह hydrogen electrode cathode की तरह कारे करेगा तो यहाँ पर हम copper का example लेते हैं कि copper rod को यदि copper sulphate में डुबाया गया और इसका एक अर्धिसेल बना दिये दूसरी तरफ जो SHE है वो एक अर्धिसेल है सभी मानक अवस्थाओं में ही कारे करेंगे याने 298 Kelvin temperature, 1 atmospheric pressure या 1 bar pressure तो यहाँ पर copper को SHE के साथ जोड़ दिया गया तो यहाँ जो SHE है या standard hydrogen electrode है वो यहाँ पर anode की तरह कारे करेगा और जो copper का electrode है वो यहाँ cathode की तरह कारे करेगा अर्थात उसमें अपचयन की क्रिया होगी तो यहाँ पर जब दोनों ही अर्ध सेलों को फिर से हम वोल्ट मीटर की सहायता से जोड़ देते हैं और एक लगी सहायता से दोनों सेलों के मध्य जो विद्धूती संपर्ख है उसको बनाए रखने के लिए इसे जोड़ देते हैं तो एक कम्प्लीट विद्धूत्रासायनिक सेल का निर्माड होता है तो जैसे ही यहाँ पर क्रिया शुरू होती है ऑक्सीकरण की क्रिया शुरू होती है हाइडरोजन इलेक्टोड की तरफ तो यह देखा जाता है कि जो विक्षेप है वोल्ट मीटर में वो हमें प्राप्त होता है शुर्ने दसमलव तीन चार वोल्ट तो यहाँ जब हम सूत्रे लिखते हैं तो E0 सेल एक्वल टू E0 कैथोड माइनस E0 एनोट तो कम्प्लीट सेल के लिए यहाँ पर जो वोल्ट मीटर में विक्षेप है वो प्राप्त हुआ है शुर्ने दसमलव तीन चार इक्वल टू यहाँ जब हम E0 कैथोड कैथोड यहाँ पर कॉपर वाला है तो जैसे ही इन दोनों को जोड दिया जाता है तो जो कम्प्लीट विक्षेप है वोल्ट मीटर में वो शुर्ने दसमलव तीन चार प्राप्त हुआ तो रियक्षन इसमें अगर अर्द सेलो का रियक्षन हम देखें तो कैसे होगा हाइड्रोजन यहाँ पर एनोड की तरह कारे कर रहा है तो हाइड्रोजन पर ओक्सी करण की क्रिया होगी यहने इलेक्ट्रॉन उसमें से निकलेगा तो जो रियक्षन है वो कैसे लिखा जाएगा यहाँ पर जो हम रियक्षन लिखेंगे ह2 इक्वल टू 2H प्लस प्लस टू इलेक्ट्रॉन और इनी दोनों इलेक्ट्रॉन को जो कॉपर 2 प्लस है वो ग्रहन करता है यहाँ पर कैथोड की तरह कारे करेगा इलेक्ट्रॉन ग्रहन हो रहा है तो कॉपर 2 प्लस प्लस टू इलेक्ट्रॉन इस इक्वल टू कॉपर तो यहाँ पर कॉपर प्राप्त हुआ तो cathode की क्रिया हुई cathode पर अपचेन की क्रिया हुई copper पर तो इस तरह से जब हम इसे net cell reaction के रूप में लिखेंगे तो complete cell reaction ये लिखा जाएगा copper 2 plus plus H2 equal to copper plus 2 H plus क्योंकि यहाँ पर दोनों electron जो है उसको हम काट देंगे क्योंकि वो दोनों complete cell बन गया दोनों के लिए दोनों earth cell के reactions को जोड़ कर हम net cell अभिकरिया को प्राप्त करेंगे तो इस तरह से हमने देखा कि जो complete cell में जो शेप है वो 0,3,4 प्राप्त हुआ तो यहाँ पर जब हम सूत्र में रखते हैं इस मान को तो 0,3,4 बराबर यहाँ पर देखिए ई 0, copper 2, plus upon copper और यहाँ जो ई 0, anode है एनोड यहाँ हम पर hydrogen का है तो वो 0,0,0 बान है उसका तो यहां जब हम value देखेंगे ई 0, copper के लिए तो ई 0, copper 2 plus upon copper equal to प्राप्त होता है 0,3,4 बोल्ट तो इस तरह से जो copper है वो cathode की तरह कारे किया SHE के साथ जोडने पर तो इस प्रकार SHE की सहायता से हम किसी SHE electrode का electrode विभव भी ज्याद कर सकते हैं जो यहां पर cathode की तरह कारे करें और SHE electrode के लिए electrode विभव की गड़ना भी कर सकते हैं जो की SHE के साथ जोडने के बाद एनोड की तरह कारे करता है